दोस्तो अगर आप share market या फिर mutual funds में invest करना चाहते हो या फिर share market में trading करना चाहते हो तो आपको dmat plus trading account की जरुरत होगी तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप grow के साथ dmat account open कर सकते हो और अगर आपको future and options में trading करना हुआ तो कैसे आपको future and options segment को activate करना है grow app में ही तो पूरा account opening process में आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ तो आप इस वीडियो को last तक देखते रही है तो सबसे पहले आपको इस वीडियो के description में दिये हुए पहले link पे click करके play store पे redirect हो जाना है और grow का official application install कर लेना है ये वाला application grow stocks mutual fund UPI application को install करने के बाद simply आप open कर लोगे app को open करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना email id प्रोवाइड करना होगा आप Google के email id यनि के Gmail id के साथ continue कर सकते हो जो कि आपके mobile में added है ये पर आप कोई दूसरा email id भी use कर सकते हो तो यहाँ मैं continue with Google इस पे click करूँगा अब जितना भी Gmail id आपके mobile में added है उसका list मिल जाता है अब जिस भी Gmail id के साथ continue करना चाहते हो उसे select कर लोगे जैसे यहाँ mobile number इंटर करने के लिए कहा जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है कि आपको वही mobile number इंटर करना है जो कि आपके bank account के साथ link किया हुआ है और बाकी mobile number से पहले आपने अभी email id प्रोवाइड किया उसे भी आपको verify करना होगा वह कैसे करना है आगे मैं आपक confirm कर लेना है उसके बाद जो भी mobile number आप इंटर करते हो उस पर OTP आता है six digit का SMS में ग्रोग की तरप से वो OTP आप यहाँ पर इंटर कर दोगे और confirm कर लेना है उसके बाद अगले step में यहाँ पर आपको चार डिजिट का ग्रोव पिन सेट अप करने के लिए कहा जाएगा तो इसके बाद यहाँ पर आपसे phone का SMS का और location का permission मांगा जाता है आप simply नीचे allow permission इस पर क्लिक करोगे तो सारे permissions को यहाँ पर एक एक करके आपको allow कर देना है allow पर क्लिक करके अब सोर सोर में जो भी आपने bank account के साथ link किया वो mobile number इंटर किया था वो mobile number आपके जिस भी bank account के साथ link किया हुआ है और जो bank account आप grow में add करना चाहते हो link करना चाहते हो उसे आप select कर लोगे यहाँ पर आप bank का नाम सर्च भी कर सकते हो यहाँ पर popular bank का नाम उपर में दिखाई भी दे देता है इसके अलावा आप नीचे भी इस list में से select कर सकते हो मेरा account SBI में है यहाँ इसको select क हो जाता है अब यहाँ पर आपको अपना pen card number इंटर करना होगा permanent account number तो account open करने के लिए आपके पास pen card number होना ही चाहिए और यहाँ पर जो भी data आप provide कर रहे हो 100% safe and secure है pen card number इंटर करने के बाद continue कर लेना है जैसे आप pen card number इंटर करके continue करते हो यहाँ पर आपको अपने pen card का preview दिखाई देगा आप नीचे yes confirm पर क्लिक कर लोगे अब आप अपना occupation चूज कर लोगे अगर आप student हो यह फिर housewife हो तो यह भी आपको यहाँ पर मिल जाता है option बाकि आप अपने profession के recording occupation चूज कर लोगे अब यहाँ पर करना होगा अब यहाँ पर करने के लिए आपको अपना 1,000,000,000 जो minimum वाला है वो चूज कर सकते हो बाकि अगर आप किसी job में हो तो अपने हिसाब से यहाँ पर आप income चूज कर लोगे जिस भी range में आपका income आता है अब यहाँ पर आपको अपने marital status चूज कर लेना है आप single हो यह फिर married हो उसके बाद यहाँ पर आपको trading experience भी किया हुआ है तो आपको टीपी के मादियम से तो verify कर ही सकते हो अगर आधार कार्ड के साथ mobile number link किया हो नहीं है तो नीचे आपको upload your document manually यह दिखाई देता है यहाँ से भी आप आधार verify कर सकते हो इसके लिए बस आपको आधार का picture upload करना होगा और बाकि अगर आधार कार्ड क के लिए डीजी लॉकर के मादियम से आपका document fetch किया जाएगा आप simply इस पर select कर लोगे और यहां से authenticate आधार इस पर क्लिक करना है आप यहां पर अपना आधार कार्ड नंबर इंटर कर दोगे जो कि 12 डिजिट का होता है और next कर लेना है उसके बाद आपके आधार कार्ड के स registered with DG Locker और जब आप DG Locker के लिए रजिस्टर करते हो तो आप six digit का security pin भी बनाते हो वही पिन आपको इहां पर इंटर करना होगा तो DG Locker अगर आपको पता नहीं है कि क्या है तो यह सरकारी एप है जहां से आप कोई भी सरकारी document उसका number इंटर करके डाउनलोड कर सकते हो इ support my pin पे क्लिक करके pin को reset भी कर सकते हो यानि कि change कर सकते हो दुबार से बना सकते हो इसके लिए आगे आपको आधार का नंबर इंटर करना होता है और आधार कार्ट से link की वे mobile नंबर पे OTP मगा करके verify करना होता है और आप दुबार से pin बना सकते हो तो यहां कुछ अपना DG Lock का security pin याद है तो simply enter कर देता हूं 6 digit का pin और यहां से done कर लेना है अब यहां पर आप देख सकते हो क्या का detail DG Locker के माधियम से provide किया जाएगा grow को यहां से allow कर देना है अब यहां पर KYC करने के लिए आपको अपना selfie भी upload करना होगा यानि कि front camera से एक picture click करके upload करना होगा picture click करने से पहले अगर आप चस्मा या glasses पहनते हो तो उसे आप उतार दोगे तूपी पहनते हो या फिर मास्क पहने हुए हो तो उसे आपको हटा लेना है ताकि आपका face clearly visible हो नीचे open camera दिखाई देता है इस पर click करना है grow आपसे camera का permission मांगता है ताकि selfie capture कर सके allow कर देना है यहां से अब यहां पर यह जो red circle दिखाई देता है इस circle के अंदर आपको अपना face रखना है और एक picture click करना है जब आप face को सही से locate करके इसमें रखोगे तब यह circle green हो जाएगा अगर यह circle red है तो उस समय आप capture नहीं कर पाऊगे तो सही से face रखने के बाद ही यह circle green होगा मैंने सही से face को locate कर लिया है इस circle के अंदर circle का color green हो चुका है यहां से capture कर लेना है इस तरीके सा आपका selfie capture हो जाता है अब यहां पर आपको अपना signature भी provide करना होगा आप यहां पर इन दोनों पर select कर लोगे तो signature provide करने के लिए proceed to signature इस पर click करना है अब इस white rectangular box में आपको अपने finger से touch करके sign कर लेना है अगर sign करने में कोई गरवरी हो जाती है तो आप यहां पर reset करके sign को erase भी कर सकते हो और दुबार से भी sign कर सकते हो तो सही से signature करने के बाद आपको submit कर देना है अब आप अपने account में nominee भी add कर सकते हो आप maximum 3 nominee add कर सकते हो तो आपके account पे आपके बाद आपके nominee का ही तो nominee add करना हुआ तो add nominee पे click करना है और nominee आप किसी भी relative को बना सकते हो माता, पिता, भाई, बहन, husband, wife किसी को भी आप simply यहाप add nominee पे click करेके nominee add कर सकते हो अगर बाद में nominee add करना हुआ तो वो भी आप कर सकते हो इसके लिए आप do it later कर दोगे अभी मैं nominee add करना चाहता हूँ, add nominee पे click करूँगा अब यहाँ पर आपको अपने nominee का detail add करना होगा जैसे कि nominee का name, nominee के साथ आपका क्या relation है, nominee का date of birth उसका identity proof optional है, इसे आपको छोड़ देना है बाकि आप maximum 3 nominee बना सकते हो, बाकि अगर आपका और nominee का address सेम है तो इस पे select कर लोगे, क्योंकि आपका और आपके relative का address सेम हो सकता है बाकि अगर आप एक से जादा nominee बनाना चाहते हो, तो add another nominee पे click करिके दूसरा nominee भी add कर सकते हो, आप maximum 3 nominee बना सकते हो तो सारा detail इंटर करने के बाद, finish nominee edition इस पे click करना है मैंने एक nominee add कर दिया है, मैं अभी भी चाहूं तो दूसरा nominee add कर सकता हूं finish nominee edition पे click करना है, तो मैंने अपना KYC कर लिया था, अब e-sign भी करना होगा वो भी मैं आधार कार्ड और उससे linked mobile number पे OTP मरा के कर सकता हूं तो KYC और e-sign दोनों के लिए आपको आधार कार्ड की जरुगत होती है तो e-sign करने के लिए भी आधार कार्ड के साथ link किये वो mobile number पे OTP आएगा simply proceed to, आधार e-sign इस पे click करना है, यहाँ पे terms and condition दिखाई देगा इन दोनों पे select कर लेना है और proceed कर लेना है, अब यहाँ पे आपको account opening form मिल जाता है अभी तक में आपने जितना भी detail फिल किया है, वो इस form में दिख जाएगा नीचे sign now दिखाई देगा, इस पे click करना है, यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड number इंटर कर दोगे और send OTP इस पे click करना है, अब आपके आधार कार्ड से link किये वे mobile number पे OTP आएगा इस sign करने के लिए, वो OTP आप SMS app में चेक कर लोगे, और यहाँ पे enter कर देना है और verify OTP पे click करके verify कर लेना है, तो दोस्तों अभी आप पूरा वीडियो last तक देखते रहे, आगे मैं आपको यह भी बता दूँगा कैसे आपको future and option segment को activate करना है, त्याकि आप उसमें trading भी कर सको, अब यहाँ पे congratulations का इस तरीके से message आएगा अभी आप केबल mutual fund में invest कर सकते हो, बाकि 48-42 घंटे बाद आप stocks में भी investment चालू कर पाओगे simply यहाँ पे आपको explore पे click करना है, इस तरीके साब को grow app उपेन हो जाता है, अभी आप देखोगे कि grow app में कोई भी data आपको change होता हुआ दिखाई नहीं देगा क्योंकि अभी आपका stocks account activate नहीं हुआ है, उसमें 48-42 घंटे का समय लगेगा तो stock account activate होने के बाद मैं stocks को buy कर पाऊंगा, sell कर पाऊंगा, IPO में invest कर पाऊंगा, intraday trading भी कर सकता हूँ लेकिन अगर आपको future and option trading करना है, तो इसे activate करने के लिए, यहाँ पे product and tools के नीचे F&O दिखाई देगा, इस पे click करना है future and option segment activate करने के बाद, आप nifty 50, bank nifty इनमें trade कर सकते हो, लेकिन future and option में trading risky होता है और risk disclosure यहाँ पे CB द्वारा mention किया हुआ है, जैसे कि 10 में से 9 लोगों को इसमें loss ही होता है and on an average हर trader को 50,000 रुपीज का loss होता है, बाकी भी आप यहाँ पे disclosers पर सकते हो अगर आपको अभी भी activate करना है, तो यहाँ से okay करना होगा, अब यहाँ पे आपको अपना income proof provide करना होगा income proof आप bank statement के माधियम्स provide कर सकते हो, salary slip के माधियम्स provide कर सकते हो, ITR acknowledgement provide कर सकते हो, form 16 दे सकते हो या फिर dp transaction कम holding statement provide कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे 6 मन्त का bank statement provide करना चाता हूँ, इसको select करके proceed to upload इस पे click करना है, अब जो भी bank account आपने link किया था, वो bank account आप वापस से select कर लोगे, या फिर यहाँ पे search कर लोगे, अब फिर से यहाँ पे आपके mobile number पे OTP आएगा, वो OTP आप SMS पे check करके, यहाँ पे enter कर दोगे, और proceed कर लेना है, अगेन यहाँ पे आप अपना primary bank account select कर लोगे, जो कि आपने add किया था, और proceed कर लेना है, फिर से bank account के साथ link किये हुए mobile number पे OTP आएगा, वो आप यहाँ पे enter करके, verify OTP इस पे click करोगे, अब bank statement provide करने के लिए consent detail को approve करना हो इसमें 24 घंटे का समय लग सकता है, तो दोस्तों यह है पुरा process, grow में DMAT plus trading account open करने का